हेरिटेज कमेटी की मंजूरी के बाद इस बार Nagpur शहरवासी कस्तूरचंद पार्क में रावण दहन देख सकेंगे। मैदान में स्थित पुरातन वस्तुओं को नुकसान की संभावना को देखते हुए कमेटी ने इस आयोजन पर पाबंदी लगा दी थी, लेकिन इस वर्ष मिली मंजूरी के बाद सनातन धर्म सभा भी काम में जुट गई है।
पिछले अनेक वर्षों से Nagpur शहर में रावण दहन का ये प्रमुख आयोजन बना हुआ है। सनातन धर्म युवा सभा द्वारा कई वर्षों से कस्तूरचंद पार्क में इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। मैदान में रखी पुरातन वस्तुओं को देखते हुए हेरिटेज कमेटी ने रावण दहन कार्यक्रम को मंजूरी देने के इनकार कर दिया था। इस पर आयोजकों ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। हाईकोर्ट ने कोई भी कार्यक्रम करने से पहले कमेटी से अनुमति लेने को कहा था। नीरी के पूर्व निदेशक तपन चक्रवर्ती की अध्यक्षता में बनी समिति ने इस बार आयोजन को मंजूरी दे दी है। आयोजक अब 5 से 16 अक्टूबर तक इस कार्यक्रम की तैयारी कर सकेंगे। इसके साथ ही कस्तूरचंद पार्क और जीरो माइल के विकास की रूपरेखा पेश करने के निर्देश प्रशासन को दिए गए हैं। इन दोनों ही स्थानों में देखरेख के अभाव में उग आई झाड़ियों को निकालने के भी निर्देश दिए गए हैं।